इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस हफ्ते के होने वाले Smackdown के एपिसोड में क्या चीज़ें दिखा दे सकती हैं, यानी आने वाले फ्राइडे नाइट Smackdown के शो का प्रीव्यू देख लेते हैं। तो WWE ने शो के ऊपर कंफर्म किया है विमेंस चैंपियनशिप का मैच, बेली पहली बार टाइटल डिफेंड करेंगी अगेंस्ट नेओमी। एंड इस वाले मैच के अंदर हमें जो है जो है विनर आसानी से पता है बेली इस वाले मैच के अंदर हमें जीतते हुए दिखाई देगी। बाकी एक और fatal four way tag team match official किया है, जो भी जीतेगा वो Smackdown की टैग टाइटल के लिए नंबर वन कंटेंडर बनेंगे। शो के ऊपर यहाँ पर स्ट्रीट प्रॉफिट्स फेस करेंगे अपने इस बार अपने पीट डन की टीम को, साथ ही में एओपी होने वाले हैं एंड होंगे अपने हम्बर्टो करियो एंड उनकी टीम। एंड इस वाले मैच के अंदर I think जो है मे बी इस वाले मैच में एओपी या फिर जो स्ट्रीट प्रॉफिट्स है उनकी विक्ट्री हो सकती है। बाकी जैसे हमने मंडे नाइट रॉ के ऊपर देखा कि WWE ने नए टैग टीम चैम्पियनशिप के डिज़ाइंस लाए, तो सेम चीज़ Smackdown पर दिखाई दे सकती है हमें कि Triple H and Nick Aldis new tag team championship को जो है हमें रिवील करते हुए दिखाई देंगे एंड उनका नया नाम भी देंगे जो कि होगी WWE tag team championships. तो ये फिलहाल हमें चीज़ें इस वाले शो के ऊपर दिखाई दे सकती हैं। बाकी WWE ने मेन इवेंट भी कंफर्म कर दिया है एक तरीके से, क्योंकि LA Knight and AJ Styles का मैच होगा एंड जो भी जीतेगा वो cody Rhodes को फेस करेगा अनडिस्प्यूटेड टाइटल के लिए एट बैकलैश। एंड चांसेस ज़्यादा है कि इस वाले मैच में AJ Styles जीतेंगे एंड रेसलमेनिया की हार का वो बदला लेंगे। एंड मेरी भी प्रेडिक्शन इस वाले मैच में AJ Styles के लिए है, तो वो इस मैच के अंदर जीतेंगे एंड फेस करेंगे अपने cody Rhodes को। क्या पता शायद विनर जो होगा उसको Cody Rhodes face to face भी हो सकते हैं। बाकी cody Rhodes भी होंगे कल शो परसों वाले शो के ऊपर एंड शायद वो भी आ सकते हैं, प्रोमो वगैरह कर, कर सकते हैं। बाकी ब्लड लाइन का देखना इंटरेस्टिंग है कि क्या नेक्स्ट चैप्टर होने वाला है, क्योंकि क्या करते हैं जिमी उसो तो इंजर्ड हैं एंड अपने सोलो सिकोआ क्या करते हैं एंड क्या अब उनके पास नेक्स्ट ऑर्डर है एंड टामा टोंगा भी होंगे, तो देखते हैं क्या चीज़ें होती है, लेकिन मज़ा आएगा Smackdown में। फिलहाल आज के वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।